हेलो दोस्तों, welcome back to garage official. Auto expo तो खत्म हो गया है बट हमारा कंटेंट अभी भी नहीं खत्म हुआ है, तो जल्दी आपके लिए सारे वीडियोस लेके आ रहा हूँ। एंड ये है Tata Magic EV, एक 11 सीटर गाड़ी जो टाटा ने लॉन्च करके तहलका मचा के रख दिया है। आपने सही सुना, यही ये पॉपुलर गाड़ी है जो इनके कमर्शियल सेगमेंट में ट्रांसपोर्टेशन के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती थी। अब ये लॉन्च हो चुकी है एज ईवी 11 सीटर के साथ, और लोग देखो कितने ज़्यादा एक्साइटेड है इसे देखने के लिए। सबसे पहले डिज़ाइन देख लो, सिंपल आपको हेलोजन लाइट्स देखने को मिल जाएंगे विद द टर्न इंडिकेटर, नीचे आपको फॉग लैम्प भी देखने को मिल जाएगा एंड ग्रिल का डिज़ाइन कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाने वाला है। आपको फ्रंट से लुक काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा, कलर स्कीम भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। साइड मिरर्स देख लीजिए, ब्लाइंड स्पॉट्स कम होंगे एंड यहाँ पर आपको ten plus driver eleven seater का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। 19.9 किलोवाट की बैटरी दी गई है एंड इसको चार्ज करने को स्लो चार्जर के साथ 6 घंटे जाएंगे। एंड ये रहा इसका इंटीरियर का लुक। आगे आपको बैटरी चार्जिंग टाइम कितनी है, कितने फीचर्स मिलेंगे आगे बताता हूँ। अ, ये देख लो, मैन्युअली आपको यहाँ पर मिरर्स नीचे करने पड़ जाएंगे। एंड आपको अगर इंटीरियर देखोगे तो काफ़ी सिंपलिस्टिक इंटीरियर दिया गया है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिल जाएगा, ड्राइवर प्लस दो जन और साइड में बैठने वाले हैं। एंड ये रहा पीछे का व्यू। ब-, पीछे भी एक बार ट्राई करूंगा आपको दिखाने का कि कैसा लुक मिल जाता है। ये एक ऑटोमेटिक गाड़ी है क्योंकि सारे इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ ऑटोमेटिक होती है, तो आप इसमें गियर एक्सपेक्ट ही मत कीजिएगा। एंड, uh, इस तरीके से कुछ इसका इंटीरियर का डिज़ाइन दिया गया है। ईवी का जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर I guess आप स्पीकर्स लगा सकते हो। अ, चलिए अभी बढ़ते हैं पीछे एंड देखते हैं कि स्पेस कैसा आपको देखने को मिल जाता है। तो जैसे ही पीछे का डोर मैंने ओपन किया, आप देख सकते हो इस साइड तीन लोग बैठेंगे एंड ये रहा इसका विंडो। तो लेफ्ट साइड में तीन लोग बैठने वाले हैं एंड राइट साइड में दो लोग बैठेंगे। अ, एक बार विंडो चेक कर लीजिए, फिर मैं आपको आगे का सीट्स दिखाता हूँ। तो ये देख लीजिए, ये रही सीट, यहाँ पर तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं। अ, काफ़ी अच्छे तरीके से सीट की पोजीशनिंग की गई है। एंड यहाँ पर आपको हेडरेस्ट नहीं देखने को मिलेगा क्योंकि आप इसमें एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते हो, बट अगर हेडरेस्ट दिया जाता तो एक अच्छा पॉइंट हो जाता। यहाँ पर आप दो लोग बैठ सकते हैं, साथ में हैंडरेस्ट दिया गया है एंड पीछे तीन लोग, तो कुल मिलाकर ग्यारह लोग इस गाड़ी में आराम से अकोमोडेट कर सकते हो। पीछे का मिरर अंदर से ही खुलेगा, मैं बाहर से ट्राई कर रहा था पर वो नहीं खुल पाया। तो इंटीरियर में स्पेस डिसेंट इनफ है, ग्यारह लोग बैठ सकते हैं, electric vehicle है, 11.9 किलोवाट की बैटरी है जो स्लो चार्जर के साथ छः घंटे में चार्ज हो जाती है एंड फास्ट चार्जर में एक घंटे में चार्ज हो जाती है। फुट पैग्स आप देख सकते हो साइड में, अ, यहाँ पे आप चेक कर दीजिए, लॉक लगाया गया है, यहाँ से I guess आप चार्ज करोगे एंड टर्न इंडिकेटर साइड पे आपको देखने को मिल जाता है। साइड से देख लो कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है इसका डिज़ाइन। एंड मुझे पर्सनली अगर आप पूछोगे तो ये गाड़ी मुझे काफ़ी अच्छी बेहतरीन लग रही है। एंड साइड का डिज़ाइन मुझे पर्सनली अच्छा लगा है uh, क्योंकि विंडो एरिया काफ़ी अच्छा है तो अंदर रूमी फील आएगी ज़रूर। एंड पीछे का डिज़ाइन एक बार चेक कर लेते हैं तो पीछे से कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाती है। और ट्रेडिशनल टेल लाइट का डिज़ाइन दिया गया है जो आपको तीन कलर ऑप्शन के साथ में देखने को मिल जा रहा है। पीछे मैजिक लिखा हुआ मिल जाएगा, ईवी की बैजिंग मिल जाएगी। एंड एक बार ट्राई करते हैं कि पीछे का भी डोर ओपन करके पीछे कुछ स्पेस मिल भी रहा है या नहीं। एंड uh, तो ओवरऑल अगर इसे मैं अगर खोल के आपको दिखाऊँ तो ये चेक कर लीजिए। पहले विंडो एरिया देख लीजिए कितना बड़ा विंडो एरिया है। यहाँ पर Tata Magic EV की बैजिंग दी गई है एंड यहाँ पर ईवी लिखा हुआ आपको देखने को मिल जाएगा। एंड uh, जैसे ही आप नीचे देखोगे सेंसर्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे। एंड इस साइड से अगर आप देखोगे तो इस साइड से कुछ इस तरीके से इसका लुक देखने को मिल जाएगा। uh, मैं ट्राई करता हूँ uh, इसका पीछे का uh, जो डोर है वो ओपन करने का, जिससे मुझे क्लियर आइडिया आ जाएगी कि गाड़ी एक्चुअली में कितनी ज़्यादा बड़ी है। स्पेशियस तो अंदर से बिल्कुल है, लुक्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, पेंट क्वालिटी मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है। एंड अगर आप देखोगे जो टाटा का पवेलियन है, यहाँ पर बहुत लोग आ रहे हैं, इस गाड़ी को चेकआउट कर रहे हैं। एंड इस गाड़ी को चेकआउट करने के बाद उनका जो रिएक्शन निकल कर आ रहा है वो बहुत बढ़िया है। जैसे कभी ये जो आ, सर आ गए हैं, इन्होंने डोर ओपन कर दिया है पीछे का, so that we can see how much space here in at the back space. इनका चेक हो जाए तो उसके बाद में मैं आपको क्लियरली दिखाता हूँ कि कितना ज़्यादा स्पेस आपको पीछे देखने को मिलने वाला है। थोड़ा सा वेट करते हैं, now will see कि कितना स्पेस यहाँ पर आपको देखने को मिल जा रहा है। तो कुछ इतना सा स्पेस आपको देखने को मिल जाएगा, बहुत कम है, छोटी बैग भी नहीं आएगी। एंड uh, ये देख लीजिए, और कुछ ज़्यादा स्पेस नहीं है पीछे, जस्ट एक छोटे मोटे बैग्स या थैली वगैरह आप रख सकते हो। तो एक ओवरऑल इसकी इंफॉर्मेशन दे देता हूँ। इसमें जो बैटरी दी गई है ये आपको लगभग फुल चार्ज में 140 किलोमीटर का Range देने वाली है, ये कंपनी का क्लेम है, बट आप एक्सपेक्ट कर सकते हो 100 किलोमीटर का Range तो ईजिली मिलेगा। छः घंटे में ये चार्ज हो जाएगी, तो अगर आप रात को सोते हो तो सुबह आपकी गाड़ी चार्ज आपके हाथ में मिलेगी। फास्ट चार्जिंग कर सकते हो जो आपको एक से डेढ़ घंटे में कंप्लीट हो जाएगा। तो Range काफ़ी बढ़िया है। कितने प्राइस पे आएगी ये तो थोड़े समय बाद पता चलेगा। ऑटो एक्सपो पे इसे अनवील किया गया है, प्राइस रिवील नहीं किया गया है। ओवरऑल कितनी अच्छी लग रही है आपको, इसका डिज़ाइन कैसा लगा है, मुझे पर्सनली पूछोगे तो अच्छा लग रहा है। आपके क्या थॉट्स है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आता है तो लाइक एंड शेयर करके ज़रूर जाइएगा।